Chanakya IAS academy current affair में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं रोवर प्रज्ञान के बारे में, जो chandrayaan3 lander से बाहर आ चुका है। चंद्रमा पर chandrayaan3 की लैंडिंग के बाद lander विक्रम से रोवर प्रज्ञान बाहर निकलकर चांद की सतह पर घूम रहा है। लैंडिंग के करीब 14 घंटे बाद की सुबह इसकी पुष्टि भारतीय अंतरिक्ष संस्थान केंद्र ने की है। चंद्रमा 3 के lander ने 23 अगस्त शाम छह बजकर चार मिनट पर चांद पर पहला कदम रखा था। Pragyan rover में 6 पहिए लगे हुए हैं और इसका वजन 26 किलो है। चांद की सतह पर यह अपने सोलर पैनल खोलकर चल रहा है। इसरो के वैज्ञानिकों का कहना है कि यह चांद की मिट्टी पर भारत के राष्ट्र चिन्ह अशोक स्तंभ और इसरो के लोगों की छाप भी छोड़ेगा। हालांकि इसे लेकर अभी इसरो का कोई बयान नहीं आया है। चहलकदमी के दौरान रोवर की रफ्तार 1 सेंटीमीटर प्रति सेकंड थी। इस दौरान पानी और कीमती धातुओं के साथ आसपास की चीज़ों को स्कैन करने के लिए नेविगेशन कैमरों का इस्तेमाल ये करेगा और इसरो की कमांड टीम को जानकारी भेजेगा। चांद पर अगर लैंडिंग की बात करें तो इस पूरी प्रक्रिया में 41 दिन लगे हैं। chandrayaan3 आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से 14 जुलाई को तीन बजकर पैंतीस मिनट पर लॉन्च हुआ था। इसे चांद की सतह पर लैंडिंग करने में पूरे 41 दिन का समय लगा। धरती से चांद की कुल दूरी 3,84,000 किलोमीटर है। अब हम बात करेंगे chandrayaan3 रोवर के बारे में, यानी कि प्रज्ञान के बारे में। प्रज्ञान में 6 पहिए लगे हैं। इसका कुल वजन 26 किलो है। 50 वॉट पावर जनरेशन है इसमें। इसके अलावा इसमें सोलर पैनल है, solar panel hinge, NAV camera, chassis, solar panel hold down, wheel drive assembly, rocker bogie समेत इसमें बहुत सारे इक्विपमेंट्स लगे हुए हैं। Pragyan rover पर 2 पेलोड लगे हैं। ये पानी और अन्य कीमती धातुओं की खोज में मदद करेगा। ये 2 पार्टिकल हैं, APXS यानी अल्फा पार्टिकल एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर और LIBS यानी लेजर इंड्यूस्ड ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोप। ये दोनों पेलोड चंद्रमा की सतह की संरचना की जांच करेंगे। अगले 14 दिनों के दौरान रोवर इस डेटा को एकत्र करेगा और इसे lander पर रिले करेगा। ये डेटा चंद्रयान 2 के ऑर्बिट को भेजा जाएगा, जो इसे पृथ्वी पर पहुंचाएगा। chandrayaan3 में कुल 6 पेलोड लगे हैं, जिनमें से 2 पेलोड प्रज्ञान पे है। इसके अलावा एक पेलोड जिसका नाम शेप है, वो चंद्रयान के प्रोपल्शन मॉड्यूल पर लगा है। ये चंद्रमा की कक्षा में चक्कर लगाकर धरती से आने वाले रेडिएशन की जांच कर रहा है। वहीं lander पर 3 पेलोड लगे हैं, रंभा, चास्टे, इल्सा और प्रज्ञान पे 2 पेलोड हैं।
chandrayaan3 के प्रोपल्शन मॉड्यूल पर लगे शेप के बारे में अगर बात करें तो चंद्रमा की कक्षा से पृथ्वी का ये अध्ययन करेगा। पृथ्वी जैसे रहने योग्य ग्रह के रेडिएशन में क्या कोई खास बात होती है ये भी देखेगा। इसके अलावा अगर बात करें Vikram Lander के पेलोड्स की, तो रंभा है वो प्लाज्मा के घनेपन और समय के साथ इसमें हुए बदलावों का पता लगाएगा। चांद पर वातावरण नहीं, इसलिए सूर्य के रेडिएशन लगातार इस पर पड़ते रहते हैं। इससे चांद की मिट्टी जल जाती है और इसमें गन पाउडर जैसी गंध आती है, इसीलिए प्लाज्मा का अध्ययन किया जा रहा है। इसके अलावा Vikram Lander पे जो चास्टे नाम का पेलोड है वो चंद्रमा के ध्रुव की सतह पर तापमान का अध्ययन करेगा। इल्सा लैंडिंग साइट के पास भूकंप को मापेगा, चंद्रमा की ऊपरी और अंदर वाली सतह की बनावट का अध्ययन भी करेगा। Pragyan rover पेलोड पे जो दो पेलोड लगे हैं उसमें से पहला L I B S landing site के आसपास मिट्टी और चट्टानों की संरचना का अध्ययन करेगा और दूसरा ए पी एक्स एस चांद की सतह पर केमिकल और मिनरल का अध्ययन करेगा। चंद्रयान की यात्रा बहुत अद्भुत रही, ये 2008 से ही शुरू हो गई थी। इसरो की ये कोशिश तीसरी कोशिश थी। 2008 में चंद्रयान 1 ने चांद पर पानी खोजा। 2019 में चंद्रयान 2 चांद के करीब पहुंचा लेकिन लैंड नहीं कर पाया। 2023 में chandrayaan3 चांद पर लैंड कर गया। chandrayaan3 ने 23 अगस्त शाम पाँच बजकर चौवालीस मिनट पर लैंडिंग प्रोसेस शुरू किया था। इसके बाद अगले 20 मिनट में चंद्रमा की अंतिम कक्षा से 25 किलोमीटर का सफर पूरा किया। शाम छह बजकर चार मिनट पर chandrayaan3 के lander ने चांद पर पहला कदम रखा। चांद पर सकुशल पहुंचने का संदेश भी चंद्रयान ने भेजा। कहा, भारत, मैं अपनी मंजिल पर पहुंच गया हूं और आप भी। इस कामयाबी पर साउथ अफ्रीका से भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देशवासियों को बधाई देकर कहा कि चंदा मामा बहुत दूर के कहा जाता था, अब बच्चे कहेंगे कि चंदा मामा बस एक टूर के। इसरो के अनुसार अगले 14 दिन बहुत महत्वपूर्ण है। इसरो के डायरेक्टर एस सोमनाथ ने कहा है कि अगले 14 दिन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। Pragyan rover हमें चांद के वातावरण के बारे में जानकारी देगा। हमारे कई मिशन कतार में हैं। जल्द ही सूर्य पर आदित्य एल वन भेजा जाएगा। गगनयान पर भी काम चल रहा है। अब हम बात करेंगे कि इस मिशन से जुड़े हुए कुछ सवालों के बारे में, जैसे कि इस मिशन से भारत को क्या हासिल होगा। इस मिशन के जरिए भारत दुनिया को बताना चाहता है कि उसके पास चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करने और रोवर को वहां चलाने की काबिलियत है। इससे दुनिया का भारत पर भरोसा बढ़ेगा, जो कमर्शियल बिजनेस बढ़ाने में मदद करेगा। दूसरा, अगर बात करें कि साउथ पोल पर ही मिशन को क्यों भेजा गया, तो चंद्रमा के पोलर रीजन दूसरे रीजन से काफ़ी अलग है। यहाँ कई हिस्से ऐसे हैं जहाँ सूर्य की रोशनी कभी नहीं पहुँचती और तापमान माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से नीचे तक चला जाता है।
ऐसे में वैज्ञानिकों का अनुमान है कि यहाँ बर्फ के फॉर्म में अभी भी पानी मौजूद हो सकता है। भारत के 2008 के चंद्रयान वन मिशन ने चंद्रमा की सतह पर पानी की मौजूदगी के संकेत भी दिए थे। तीसरा सवाल है कि दक्षिणी ध्रुव पर पानी की खोज इस मिशन का लक्ष्य है, वो कैसे पूरा होगा? तो chandrayaan3 का लक्ष्य चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पानी की खोज है। यहाँ पानी की मौजूदगी बर्फ के रूप में हो सकती है। चंद्रयान वन मिशन में इस बात के संकेत मिले थे, जैसा कि हम बात कर चुके हैं। यहाँ मिली बर्फ भविष्य के चंद्रमा मिशनों और चंद्रमा कॉलोनी के लिए ऑक्सीजन, ईंधन और पानी का सोर्स हो सकती है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.